एक engineer थे, उन्होंने देखा कि जितने भी समान ships में डाले जाते हैं, वो ocean के heavy water flow से इधर उधर हो जाते हैं, तो उन्होंने सोचा कि एक ऐसा spring बनाये जाए जो बहुत hard होगा और heavy water flow से समान को हिलने डूलने से बचाएगा, और दोस्तों उस engineer ने बना दिया वो spring, बट हुआ exactly उसका ultra, वो spring बहुत soft था, वो easily compressed हो जाते थी, easily stretchable भी थी, यहां तक कि उस बंदे ने उस invention को fake ने तक का सोच लिया था, लेकिन फिर उन्होंने फेकने के जगा पास कि किसी छोटे बच्चे को से खेलने के लिए दे दिया, and guys, rest is history, नमबर टू पे जो है, वो खेलानों तो बलकि एक ऐसी चीज़ है, जो हम इसे almost सभी day-to-day life में यूज़ करते ही होंगे, और वो है post-it notes, dr. Spencer Silver के साथ भी लगवग उस slinky engineer जैसे ही case हुआ था, Spencer हफतो से एक ऐसी experiment पे काम करते, जिससे जो liquid होगा, वो इतना जादा sticky होगा, कि एक बाद किसी object पे वो चिपक गया ना तो वो हटने का कभी नाम ही नहीं लेगा, दोस्तों, kind of permanent glue, लेकिन फिर experiment खतम होने के बाद वो liquid बन जाता है, reusable, not so sticky glue, जो कि उनके हिसाब से फिल experiment था, लेकिन फिर उनके colleagues ने उनने idea दिया sticky notes का, जो कि दोस्तों, आज वही बहुत सारी companies का करोड़ों का business है, वैसे क्या अब भी ये sticky notes के उसके हैं, मुझे करने से please बादा ना